Hey friends, welcome back to educational channel by Ritashu. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज हम कल कल्पना चावला के बारे में जानेंगे, समझेंगे इस निबंध के माध्यम से। अगर आपको इस तरह की वीडियोस देखना और सुनना पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं कल्पना चावला के बारे में जानना इस निबंध के माध्यम से। तिरतालीस वर्ष पूर्व 1961 में, फ्रेंड्स अब 2022 चल रहा है तो 43 वर्ष पूर्व की ये जो लाइन है आप कट कर दें, हम यहाँ से शुरू नहीं करते हैं, हम शुरू करते हैं 1961 से, ठीक है। 1961 में हरियाणा राज्य के करनाल जिले में कल्पना चावला का जन्म हुआ था। उन्होंने टैगोर बाल विद्यालय से अपनी प्राथमिक शिक्षा ग्रहण की। अपने शैशव काल से ही वह एक होनहार लड़की थी। वह बुद्धिमती भी थी और स्फूर्तिशाली भी थी। उन्होंने उन्होंने पंजाब विश्वविद्यालय में वैमानिकी एरोनॉटिक्स में दाखिला लिया। वैमानिकी में दूसरी कोई छात्रा नहीं थी। कल्पना चावला अत्यधिक जिम्मेदार लड़की थी। विज्ञान में उनकी तीव्र रुचि थी, जिसकी प्रशंसा उसके अध्यापक भी करते थे। अंतरिक्ष में जाने के वह सदा स्वप्न लिया करती थी। उसके लक्ष्य की प्राप्ति में उसके पिता ने उसे प्रेरणा दी और उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए उसे प्रोत्साहन दिया। बाद में उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए वह विदेश में गई। उसने उन्नीस सौ चौरासी में अमेरिका में स्थित टेक्सास विश्वविद्यालय से वायु आकाश एरोस्पेस इंजीनियरिंग में स्नातकोत्तर परीक्षा उत्तीर्ण की। तत्पश्चात उन्होंने कोलोराडो विश्वविद्यालय से डॉक्टर की डिग्री प्राप्त की। फिर उन्होंने नासा में स्थित AIMS रिसर्च अनुसंधान केंद्र में अपनी जीवन वृत्ति आरंभ की। उन्नीस सौ तिरानवे में कैलिफोर्निया के ओवरसेट पेठाटंक की वे उप चेयरपर्सन बन गई। अगले ही वर्ष नासा द्वारा अंतरिक्ष यात्री के रूप में उन्हें स्वीकार कर लिया गया। परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ पचानवे में वह अंतरिक्ष का सदस्य बन गई। अंतरिक्ष में जाना उसके जीवन का स्वप्न तथा अभिलाषा थी। चंद्रमा पर पदार्पण करने की उसकी तीव्र इच्छा थी। 16 जनवरी 2003 को कल्पना चावला को अंतरिक्ष में जाने का दोबारा अवसर मिला। उसके साथ साथी थे। उसने अंतरिक्ष का कार्य बड़ी वीरता से संपन्न किया और वह पृथ्वी की ओर लौट रही थी। दुर्भाग्यवश दो लाख फुट की ऊंचाई पर कोलंबिया नामक उसका अंतरिक्ष शटल विस्फोटक हो गया। कल्पना चावला की मृत्यु के हृदय विदारक समाचार ने उसके अध्यापक, उसके स्कूली साथियों और विशेष तौर पर नासा के स्टाफ को शोक संतप्त कर दिया। समूचा विश्व शोक में डूब गया जब जंगल की आग की तरह यह समाचार सारे संसार में फैल गया। कल्पना चावला उन हजारों महिलाओं के लिए प्रेरणा का स्रोत हैं जो अंतरिक्ष में जाना चाहती हैं। भगवान करे उनकी आत्मा को शांति मिले। Thank you so much for watching. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group.